अरे रोहिद भाई तो दूसरा घर में चले गए अरे घर के बाहर इतनी सारी लड़किया क्या कर रही है पता नहीं राजू कहां चला गया लेकिन मेरे घर के बाहर पूलीस क्या कर रहा है ये गाड़ी कैसे चला रहे दे मेरे एक पेड़ को धक्का दे दिया इन्हों तो अवी घर के अंदर जाके दूसरी तरब से भागना होगा मुझे लगता है राजू ने कुछ गड़बड किया है चलो इस प्रेन से राजू के पास जाता हूँ पता नहीं उसने क्या गड़बड किया है जो पुलीज मुझे यहां पर मार रहा है रुको में बाहर निकलता हूँ तब से तुझे देख रहा हूँ तु किसी पागल खाने से भाग क्या है क्या मेरी बहन तेरी कितनी बड़ी फैंती लेकिन तुने उसको मार दिया तुझे अब मेरे हाथों से ही मरना होगा अरे तेरे बहन को मेरे नहीं मारा ओई रोक रोक अरे पुलिस इधर भी आ गई अब रोगजा होती है ले गाली देता है तब से तुझे जहल रहा हूँ देखा रोहित का पावर अब कैसे पड़ा हुआ है अब इन पुलिस बालों को सबक सिखाना होगा एक तो मेरी प्लेन और पेड को उड़ा दिया अर उपर से मेरे उपर गोली भी चलाया अब रोगजा आ रहा हूँ तेरे पास बोलो तुम सब गोली क्यों चला रहे हो मेरे उपर चप गाडी में बैट निकल गाडी से चुप चप गाडी में बैट बोल रहा है रोहित से बत्तमे जी अब उस पूलिस बाले को सबक सिखाना होगा कोई बात नहीं एक नायग दिन राजु से भी कोई मिलने आएगा बाहर इतनी चिल्लम चिल्ली क्यों हो रही है अरे बापरे ये सब उपर क्यों आ गए तुम सब यहां क्या कर रही हो मैंने तुम लोगों को बोला था रोहित यहां नहीं है चुपचप चले जाओ मेरे घर से नहीं तो एक एक गोली से उड़ा दूँगा अब तु क्या हमें मारेगा हम सब अभी तुझे मार के यहां धप्ट्रा देंगे हम तो यहां पर इसलिए आया है क्योंकि हमारे लड़की को कोई मार दिया और हमें लगता है कि देरे इलबा ये कम कोई नहीं कर सकता अबे राजू ऐसा कम कभी नहीं कर सकता हम राजू ता जेंटेलमेन है बेवजा किसी को नहीं मरते चुपचाप चली जाओ ये ही तुम सब के लिए अच्छा रहेगा अरे तुम सब ऐसे नहीं मानोगी मुझे जल्दी से रोहिद भाई को बुलाना होगा ये लोग तो मुझे कातिल समझ रहे है अरे कुद जा कुद जा क्या मुसीवत है अब रोहिद भाई से कैसे मिलने जाओ चलो उड़ गया एक बार रोहिद भाई को बुला लूँ उसके बाद इसका बदरा ले लूँगा इनसे अरे ये रही उस लड़की किलास लेकिन इसको मारा किसने और ये काम तो मैंने नहीं किया लगता है जो लड़किया ये आई थी उनी में से किसी ने किया है जिसने भी ये किया है उसने चालाकी से मेरे उपर इल्जाम लगा दिया ताकि ओ बच जाए रुपचा रुपचा हम तुझे नहीं छोड़ने वाले है भागना होगा अभी यहां से नहीं तो अपने आपको बेगोना साभीद नहीं कर पाऊंगा और असलिम मुझरिम बच जाएगी लेकिन रोईद भाई के पास जाने के लिए मुझे कार की जरुवत पड़ेगी लेकिन फोन तो घर के अंदर है जिससे कि मैं कार को भूला सकता था अब कैसे उस फोन को लेकिया हूँ घर के अंदर तो इतने सारी लड़किया भरी पड़ी है और पीछे विस्व लड़किया अब क्या होगा राजु का जो होगा देखा जाएगा दोड़के जाओंगा और भाग क्या आऊँगा घर के अंदर जा रहा है मारो सब इसको अरे बापरे इतनी सारी लड़किया एक सद मुझ भी हमला किया तो राजु का ही काजु निकल जाएगा निचे उतर उपर उटके तु बज़ नहीं सकता अरे नहीं छोड़ दो छोड़ दो रोईद भाई आप का हो अरे रुक गाड़ी को गोल-गोल क्यों गोमा रहा है मैं पूलिस हूँ गाड़ी को गोल-गोल गुमाऊं या फिर इससे किसी को उड़ा दू तेरा क्या है बे अबे पूलिस है तो क्या दादागिरी करेगा चल निकल गाड़ी से मतलब इने पूलिस क्या बना दिया सब के ओपर दादागिरी कर रहा है तुझे तो मैं गेम से ही निगाल दूँगा इस लड़की से जाके पूशता हूँ आखिर सच में क्या कोई लड़की मारी गई है हेलो, मैं रोहित हूँ, आप से कुछ जानना था आपे तु पहले मार खा, तु नहीं लड़की को मार दिया किसी ने मुझे फसाया है, मतलब वो पागल सही बोल रहा था उसकी पहन सच में मारी गई, ठीक है मैं चलता हूँ आपे रूप नहीं मैंने किसी को नहीं मारा, मैं अभी जा रहा हूँ कातिल को ढूणने तु ही कातिले, रूप, तुझे पहले मार हूँ की, उसके बादी घर जाओंगी चली जाए यहां से, नहीं तो बेकार में मारी जाएगी बैसा भी मैं लड़की पे हाथ नहीं उड़ाता अबे चुप, भुटी है लड़की हो के गाली देती हो, लड़की हो, इसलिए कुछ नहीं बोल रहा हूँ तुझे अबे तो हुक ना फिर, बताती हूँ ले, मारना चाती है न, ले मार, मैं भी देखता हूँ तेरे पास कितनी सकती है हाँ, ले भे हो गया तेरा, अब तू ले बोला था पंगा मतले, बेकार में मूठ उडबा लिया एक लड़की के लिए इतना सारा हंगामा, पता नहीं, राजू उहाँ पर क्या कर रहा होगा अगर यहाँ पर इतना हंगामा है, तो उहाँ पर क्या क्या होगा कही राजू भी तो मुझमत बनेई है उनके हुआए हुआ हुआ, उनके हुआ, उनके हुआ